हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। मैं राजेश जाट आप सभी का JR DEFENCE ACADEMY UJJAIN में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं इंडियन आर्मी का टेक्निकल का पेपर, जो कि 1 नवंबर 2020 को कटिहार बिहार एआरओ के अंतर्गत पूछा गया है। अक्सर हम देखते हैं दोस्तों कि जो, जो जीडी हुआ और जो क्वेश्चन पेपर हैं वो इजीली आपको अवेलेबल हो जाते होंगे, ठीक है। बट कुछ ट्रेड ऐसे हैं लाइक टेक्निकल हो गया, नर्सिंग असिस्टेंट हो गया और क्लर्क हो गया, इनके क्वेश्चंस थोड़े टफ होते हैं, तो ये थोड़ा सा मिलना मुश्किल होता था बच्चों के लिए। तो जो बच्चे टेक्निकल की तैयारी कर रहे हैं और जो चाहते हैं अपना फ्यूचर इंडियन आर्मी में एज ए टेक्निकल बनाना, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में आपसे ओरिजिनल जो पेपर हैं, जो इन, जो इंडियन आर्मी एआरओ के अंतर्गत पूछे गए हैं, उस क्वेश्चंस पर मैं आज डिस्कस करने वाला हूं। और दोस्तों, ये जो क्वेश्चन पेपर जो पूछे जा रहे हैं ये लगभग लगभग सभी एआरओ में सेम क्वेश्चन पेपर होते हैं। तो जो भी बच्चे जिनकी अपकमिंग एग्जाम है और जो इंडियन आर्मी में टेक्निकल से भर्ती देखना चाहते हैं, वो इन क्वेश्चंस को एक बार रीडिंग करके जरूर जाएँ। यकीन मानिए यहाँ से 100% क्वेश्चन रिपीट होने के चांस आपके बनेंगे, क्योंकि इंडियन आर्मी में रिपीटेशन क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, आज मैं जो इस टॉपिक पर बात करूंगा वो है फिजिक्स। टेक्निकल के अंदर फिजिक्स और केमिस्ट्री भरकर आती है, क्योंकि टोटल यहाँ से 15 क्वेश्चन जो रहते हैं फिजिक्स के और 10 क्वेश्चन जो रहते हैं केमिस्ट्री के, तो टोटल ओवरऑल आपकी 100 मार्क्स की फिजिक्स और केमिस्ट्री कवर करवाती है दोस्तों। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री टेक्निकल बच्चों के लिए। तो आज मैं फिजिक्स के टॉपिक पर बात करूँगा और जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो हमारे केमिस्ट्री पर हम डिस्कशन करेंगे। तो इसी प्रकार मैं कुछ वीडियोस अलग अलग पार्ट में बना रहा हूँ ताकि वीडियो भी ज़्यादा लंबा ना हो और आपको भी पढ़ने में ज़्यादा बोरिंग ना फील हो दोस्तों। तो इसीलिए मैं छोटे छोटे वीडियो आपके लिए एक एक टॉपिक पर बना के डिस्कशन कर रहा हूं, तो आप इनको अपनी कॉपी में नोट डाउन जरूर करिएगा। ये वीडियो, ये जो क्वेश्चन है ये रियल और 100% जो एआरओ में पूछे गए हैं वही क्वेश्चन है दोस्तों। और जिन भी बच्चों ने एग्जाम दी है वो अपने जो आंसर की है वो एक बार मैच कर लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फिजिक्स का पार्ट है। फिजिक्स में पहला क्वेश्चन था त्वरण की इकाई क्या है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर दूसरा जो पूछा था, एक तीव्र गति से जाती हुई ट्रेन में गैस से भरा डिब्बा रखा जाता है तो गैस का ताप क्या होता है, ठीक है, ये क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो अपरिवर्तित रहता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इनमें से कौन सी मात्रा अदिश है, ठीक है, इनमें से कौन सी मात्रा अदिश है। जो पेपर था ओरिजिनल उसमें यहाँ पर सदिश लिखा हुआ था हिंदी में, तो वो मिसप्रिंट था। अगर कोई भी बच्चा इस क्वेश्चन को करके आएगा तो उसको पूरे पूरे मार्क्स मिलेंगे। इसका जो राइट आंसर है वो है सी, धारा, जिसे हम करंट बोलते हैं, ये क्या है, अदिश राशि है। क्वेश्चन नंबर फोर था, गॉस निम्न में से गॉस निम्न में से किसको मापने की इकाई है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा चुंबकीय प्रेरकत्व, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा गया था, बेरोमीटर में पारे का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जो बेरोमीटर होता है उसमें आप जानते हैं उसमें पारे का इस्तेमाल करते हैं। यही क्वेश्चन क्लर्क में पूछा गया था कि बेरोमीटर में किसका इस्तेमाल करते हैं, तो वहां पे आपका सही आंसर था पारा। बट यहाँ पर घुमा फिरा के उन्होंने क्या पूछा कि बैरोमीटर में पारे का इस्तेमाल करते हैं। पारे का इस्तेमाल क्यों करते हैं? क्योंकि जो उसकी, उसके जो घनत्व होता है वो ज़्यादा होता है, मीन्स उसकी जो डेंसिटी होती है ना वो ज़्यादा होती है, इसलिए हम पारे का इस्तेमाल बैरोमीटर में करते हैं। और यही क्वेश्चन क्लर्क में पूछा गया था कि बैरोमीटर में हम किसका यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर ऑप्शन था वाटर, पेट्रोल या पारा, तो उसका जो सही आंसर था वो पारा रहेगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन है वो घुमा फिरा के पूछे जा रहे हैं हर ट्रेड में आप, तो इसलिए आप ये मत सोचिएगा कि ये मेरा टेक्निकल का है तो मैं जीडी के जीडी में आता हूँ तो मैं नहीं पढ़ूँ, मेरे काम का नहीं, ऐसा नहीं है। सारे क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, बस थोड़ा सा क्वेश्चन पूछने का तरीका अलग हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था सिक्स, बहुत ईजी क्वेश्चन था, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर है सी, जे एल बेयर्ड ने इसका आविष्कार किया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन था, एक अश्व शक्ति कितने वॉट के बराबर है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है क्वेश्चन नंबर डी, सेवन का डी ऑप्शन राइट है, सात सौ छियालीस। ये जो पैटर्न है ना दोस्तों, ये मैं अभी आपसे डिस्कशन करूंगा कि आपको पढ़ना कहाँ से है फिजिक्स और केमिस्ट्री, आपके सारे डाउट क्लियर कर दूंगा। जो भी बच्चे टेक्निकल की तैयारी कर रहे हैं, यकीन मानिए आप सिर्फ मैं जो बोलूँ उन चीज़ों को आप फॉलो करिएगा, ठीक है, आप पूरे के पूरे हंड्रेड में से नाइन्टी अबोव स्कोर कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि टेक्निकल में बहुत सारे बच्चे फिजिक्स और केमिस्ट्री को लेकर असमंजस में रहते हैं कि हमें पढ़ना क्या है। बच्चे सोचते हैं कि यार इलेवन ट्वेल्थ का फिजिक्स केमिस्ट्री आएगा तो हमसे नहीं होगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। जो टॉपिक है वो कहाँ से पूछे जा रहे हैं वो मैं अभी इस पे लास्ट में आपसे डिस्कशन करूंगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या है, क्वेश्चन नंबर आठ, इसे हम बोलते हैं सरफेस टेंशन, ठीक है। तो सरफेस टेंशन जो है उसका जो मात्रक होता है दोस्तों वो मीटर न्यूटन पर मीटर होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निर्वात में प्रकाश की गति क्या होती है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा C option three into ten to power eight metre per second इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर जो टेन है वो था एक परिपथ में वोल्ट मीटर सदैव जोड़ा जाता है, तो जो वोल्ट मीटर होता है वो हमेशा समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है दोस्तों, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, समानांतर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन इलेवन जो था, दूर की वस्तु देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो देखिए जो दूर की वस्तु होती है ना उसको हम टेलीस्कोप से देखते हैं, तो इसको जो राइट आंसर हो गया सी वाला, ठीक है, इलेवन का सी। नेक्स्ट ट्वेल्व, बर्फ के पिघलने से उसका घनत्व क्या होता है, ठीक है। तो जो बर्फ होती है जब वो पिघलती है तो उसका जो घनत्व होता है, जो उसकी जो डेंसिटी होती है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पूछा था कि किसकी भौतिक मात्रा को वाट में नापा जाता है, ठीक है, किसकी भौतिक मात्रा को वाट में नापा जाता है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो शक्ति मीन्स पावर। अब ये नंबर फोर्टीन, एक चुंबक की पट्टी के केंद्र पर चुंबकत्व होता है, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा चौदह था, एक चुंबक की पट्टी के केंद्र पर चुंबकत्व होता है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा शून्य। कैसे मैं बताता हूँ कि मान लो ये एक चुंबक की पट्टी है, ठीक है, एक कोई भी आप रोड लोगे, <clears throat> भले आप इसको प्रैक्टिकल करके देखेगा, एक चुंबक की रोड लेना, ठीक है, उसमें जब आप एक लोहे को जब उसके दोनों इस पॉइंट पे <clears throat> और इस पॉइंट पे दोनों शीर्ष पे जब अपन आप लोहे को ले जाएंगे तो बहुत फास्ट अट्रैक्ट होगा। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर जो चुंबकत्व का जो अट्रैक्शन है वो बहुत ज़्यादा रहता है। बट जब आप जैसे ही उस लोहे को इसके सेंटर में लाएंगे तो वहाँ पर निगलेक्ट के तमाम आपका अट्रैक्शन फील होगा, मीन्स जीरो अट्रैक्शन होगा। इसलिए जो केंद्र होता है चुंबक का, वहाँ पर जो चुंबकत्व होता है वो बहुत ही कम होता है, मतलब जो अट्रैक्शन जो पावर होती है वो बहुत कम होती है, ठीक है, उसके सेंटर में। तो इसका जो आ, उसको हम निगलेक्ट के बराबर मानते हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है उसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और जो लास्ट था <clears throat> वो ये था कि स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तु का वजन होता है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो भी शून्य ही होगा। जब भी कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से गिराई जाती है तो उसका जो वेट होता है वो शून्य हो जाता है। तो दोस्तों ये था पूरा फिजिक्स के फिफ्टीन क्वेश्चंस जो कि टेक्निकल के अंदर पूछे गए थे, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको केमिस्ट्री पे, केमिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस हैं, दस क्वेश्चन, उन पे डिस्कशन करूंगा। तो हाँ, मैं आपसे एक चीज़ बोलने वाला था कि जो भी बच्चे टेक्निकल की तैयारी कर रहे हैं, प्लीज़ आप डरिए नहीं। ये जो क्वेश्चंस हैं ये कहाँ से पूछे गए हैं, ये सारे के सारे जो टॉपिक्स हैं, आपको मैं एक सजेस्ट देता हूँ, डिस्क्रिप्शन वाली जो ल्यूसेंट है, जितने भी टॉपिक हैं उसके अंदर फिजिक्स और केमिस्ट्री के, बस आप उनको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाने वाला, आपको कहीं इलेवन ट्वेल्थ या कोई सी अदर बुक्स पर आपको फोकस नहीं करना है, सिर्फ ल्यूसेंट की जो बुक है उसको आप अच्छे से रीडिंग कर लीजिएगा फिजिक्स और केमिस्ट्री का, आपका हंड्रेड में से यकीन मानिए नाइन्टी ऊपर स्कोर कर लेंगे। टॉपिक वाइज आप जरूर पढ़िए वहाँ से, ठीक है। तो यही हिंट थी मेरी। और आप और किसी भी बुक को प्रीफर करें ना करें, बट ल्यूसेंट को एक बार फिजिक्स और केमिस्ट्री के जो टॉपिक है स्पेशली टेक्निकल के लिए, उनको प्रीफर जरूर कर लें, क्योंकि सारे क्वेश्चन वहीं से उठा के आए हुए हैं, एज it is print हुए हैं वहाँ पर, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, और वीडियो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस चैनल के माध्यम से इंडियन आर्मी, टेरिटोरियल आर्मी से रिलेटेड सारी राइट इन्फॉर्मेशन आप तक शेयर करने की कोशिश करता हूँ दोस्तों, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में केमिस्ट्री टॉपिक के साथ।